हाय हेलो एवरीवन, आज हम हमारे सीएमए फाउंडेशन के बिजनेस ऑफ मैथमेटिक्स के अपने third chapter AP and GP arithmetic progression and geometric progressions के एमसीक्यूज स्टार्ट करने जा रहे हैं। इससे पहले हमारी दो वीडियोस कंप्लीट हो चुकी हैं, जिसमें पहली वीडियोस में हमने रेशियो के एमसीक्यूज किए एंड सेकंड वीडियो में हमने हमारा second chapter SI and CI के एमसीक्यूज किए, जो यूट्यूब पर अवेलेबल है, आप वहां से देख सकते हैं। आज हम हमारी थर्ड वीडियो AP/GP पर बनाने जा रहे हैं। तो लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट क्वेश्चन है, in an AP first term equals to A and difference is D। मतलब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की एक सीरीज है। इससे क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा बहुत ब्रीफ नॉलेज दे देता हूँ अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के बारे में एंड जियोमेट्रिक प्रोग्रेशन के बारे में। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन क्या होता है, इसमें एक सीरीज होती है जिसमें कंटिन्यू चलती है वो, और उसमें जो डिफरेंस होगा वो या तो कॉन्स्टेंटली बढ़ेगा या कॉन्स्टेंटली घटेगा। जैसे कि एक सीरीज का मैं एग्जांपल ले लेता हूँ, two comma four comma six comma eight and so on. ये सीरीज अपनी चलती जा रही है, ठीक है। तो इसमें देखो सबसे पहले टू, उसके बाद आया फोर और उसके बाद आया सिक्स। तो अब यहाँ देखो कि टू और फोर के बीच में कितना डिफरेंस है, टू का। फोर और सिक्स के बीच में कितना डिफरेंस है, टू का। इसी प्रकार टू टू के डिफरेंस से ये सीरीज आगे बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सीरीज क्या कहलाएगी, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ठीक है। तो यहाँ पर डिफरेंस अभी प्लस टू का था, माइनस टू का डिफरेंस भी हो सकता है। तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में डिफरेंस या तो प्लस में होगा या फिर माइनस में होगा। यही यदि हम बात करूं यदि जीपी के लिए, जियोमेट्रिक प्रोग्रेशन के लिए, तो उसमें क्या होता है, जो डिफरेंस होता है फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म में वो डिवाइड डिवाइड की फॉर्म में होता है, ठीक है। जैसे कि यदि मैं जीपी का एग्जांपल लूँ तो four comma eight comma sixteen comma thirty two, तो देखो फर्स्ट टर्म थी फोर, सेकेंड टर्म थी एट। अब यदि मैं डिवाइड करता हूँ एट को फोर से तो कितना डिफरेंस निकल के आया, टू। ऐसे ही एट के बाद है सिक्सटीन, सिक्सटीन को डिवाइड करता हूँ एट से तो कितना डिफरेंस निकल के आया, टू, ठीक है। तो जियोमेट्रिक प्रोग्रेशन में मल्टीपल और डिवीजन की फॉर्म में डिफरेंस चलता है, जबकि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में प्लस माइनस की फॉर्म में डिफरेंस चलता है, ठीक है। तो ये था हमारी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन और जियोमेट्रिक प्रोग्रेशन क्या होती है उसके बारे में छोटा सा।
नॉलेज। ठीक है, अब हम हमारे फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। In an AP first term equals to A and difference is D. AP है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन सीरीज दे रखी है जिसमें फर्स्ट टर्म दिया हुआ है हमें ए एंड सेकंड और डिफरेंस दे रखा है हमें स्मॉल डी और लास्ट टर्म हमें दी हुई है एल। तो हमें फाइंड द टर्म, हमें वो टर्म निकालनी है बिफोर लास्ट, जो लास्ट टर्म से जस्ट पहले वाली टर्म हमें निकालनी है। क्वेश्चन में हमें फर्स्ट टर्म दे रखी है, मतलब पहली टर्म दे रखी है, कॉमन डिफरेंस दे रखा है उनके बीच का, और हमें लास्ट टर्म दी हुई है और निकालना क्या है हमें, जस्ट लास्ट वाली टर्म से पहले वाली टर्म। ठीक है, देखो कैसे करेंगे, अभी बताता हूं मैं। <clears throat> देखो एपी में यदि मैं लेता हूं तो फर्स्ट टर्म ए होती है, सेकंड टर्म होती है A plus D, third term होती है ए प्लस टू डी। ये नॉर्मल फॉर्म होती है एपी की। अब यदि मुझे किसी पहले वाली टर्म पे जाना है, सपोज मुझे इस वाली टर्म से यहां पर आना है, तो मैं क्या करूंगा, इस ए प्लस डी में से क्या माइनस कर दूंगा, डी माइनस कर दूंगा, तो मुझे क्या मिल जाएगा, ए मिल जाएगा। यहीं यदि मैं बात करूं इन दोनों टर्म्स के बीच में, इसके बीच में और इसके बीच में, यदि मुझे ये दे रखा है ए प्लस टू डी और मुझे इससे पहले वाली टर्म निकालनी है, तो मैं क्या करूंगा, ए प्लस टू डी में से डी को माइनस कर दूंगा, तो मेरे पास क्या रह जाएगा, ए प्लस डी। तो मतलब कहने का ये है इसका कि किसी भी टर्म से पहले वाली टर्म निकालने के लिए उस टर्म में से कॉमन डिफरेंस को माइनस कर देते हैं तो हमारी वो टर्म निकल के आ जाती है। अब ये क्या बोल रहा है कि हमारे पास एक सीरीज है, क्या है हमारे पास एक सीरीज है जिसकी लास्ट टर्म क्या है, एल। क्या दे रखा है उसने, लास्ट टर्म एल दे रखा है। ठीक है, अब हमें निकालना क्या है, यहाँ पर हमें निकालना है इस एल से पहले वाली टर्म। क्या निकालनी है हमें, एल से पहले वाली टर्म हमें निकालनी है। तो सिंपली क्या करूंगा, इस एल में से क्या करूंगा मैं, एल में से, सॉरी, इस एल में से, एक मिनट रुको, एल में से माइनस कर देता हूं मैं डी को। क्या कर देता हूं, एल में से माइनस कर दूंगा डी को, तो मेरी लास्ट टर्म से पहले वाली टर्म निकल के आ जाएगी और अपना आंसर क्या हो जाएगा, second option L minus D. ठीक है, अब ना अब अपन चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। Fill up the gaps, minus fourteen, minus ten, minus six और इसके बीच में दो गैप दिए हुए हैं और अगला है सिक्स। तो मुझे इसके बीच के ये वाला गैप और ये वाला गैप, ये दोनों गैप निकालने हैं, मतलब इनमें कौन कौन से नंबर्स आएंगे। तो देखो पहले दे रखा है माइनस फोर्टीन, अगला दे रखा है माइनस टेन, इन दोनों के बीच का डिफरेंस देखो। डिफरेंस कैसे निकालूंगा, सेकंड वाली टर्म माइनस टेन में से फर्स्ट टर्म को मैं माइनस कर दूंगा। फर्स्ट टर्म कितनी है, माइनस का फोर्टीन, तो ये कितना आ गया, माइनस का टेन, माइनस माइनस प्लस होके दे देंगे मुझे फोर्टीन, तो कितना आ गया डिफरेंस, प्लस फोर का। कितना डिफरेंस है, प्लस फोर का। मतलब कहने का मतलब ये है कि इन दोनों टर्म्स के बीच का डिफरेंस कितना दे रखा है, प्लस फोर, तो इनके बीच कोई डिफरेंस भी प्लस फोर होगा। देखो माइनस टेन प्लस फोर करूंगा तो माइनस सिक्स आ गया। अब यही माइनस सिक्स और इस वाली टर्म के बीच निकालने के लिए तो माइनस सिक्स प्लस फोर करूंगा तो क्या आ जाएगा, ये वाली टर्म माइनस का टू, तो ये वाला तो क्या आ गया माइनस टू। अब माइनस टू आ गया, उसके बाद ये वाली टर्म निकालने के लिए क्या करूंगा, माइनस टू प्लस का फोर, ठीक है, माइनस टू प्लस का फोर क्या आ जाएगा, प्लस का टू, तो ये वाला अपना टर्म क्या आ गया, प्लस का टू। तो इसी प्रकार अपनी दोनों टर्म्स निकल कर आ गई, एक है माइनस टू और एक है प्लस टू। कौन सा ऑप्शन है इसमें, ये वाला, क्योंकि पहले माइनस टू आ रहा है बाद में प्लस टू आ रहा है। ये वाला हमको नहीं लगाना, क्यों, क्योंकि इसमें पहले इसने टू दे रखा है बाद में माइनस टू दे रखा है, तो इसलिए ये वाला ऑप्शन अपना नहीं होगा, अपना ऑप्शन होगा फोर्थ। ठीक है, सिंपल, बस केवल अपन को डिफरेंस देखना है टर्म्स में, और डिफरेंस देखने के बाद अपन ने वो निकाल लिया कि कौन सा अपना दोनों टर्म्स आएंगी। ठीक है, I hope समझ में आ गया होगा आपको, इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है। अगला अपन पढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं आगे। कौन से क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हमारे, थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपन। Fill up the gaps two comma first gap, second, third, four and seventeen. तो हमें क्या निकालना है, इसने क्या दे रखा है, टू दे रखा है, ये गैप निकालना है, ये वाला गैप निकालना है, ये गैप, ये गैप और सेवनटीन। तो इनके चार गैप निकालने हैं। और ये क्या दे रखा है इसने कि ये जो सीरीज है वो किसमें है, एपी में है। तो एपी का मतलब इनमें बीच में क्या होगा, कोई ना कोई कॉमन डिफरेंस इनके बीच में जरूर होगा। ठीक है, इनके बीच में क्या होगा, हर टर्म के बीच में कोई ना कोई कॉमन डिफरेंस जरूर होगा। तो वही डिफरेंस हमें निकालना है। उसके बाद में हम इस सीरीज के सारे बीच के इन बिटवीन टर्म्स को हम निकाल सकते हैं। ठीक है, वन मिनट गाइस। हाँ, तो अब अपन क्या करना है, इसके ये अपन को बीच की इन बिटवीन टर्म्स हमें निकालनी है। तो सबसे पहले मैं एक पहला ऑप्शन उठाता हूँ, और पहला ऑप्शन उठाकर इसकी जितनी भी टर्म्स हमने दी हुई है फाइव, ये मैं चेंज कर लेता हूँ मार्कर, फाइव दे रखा है उसने, हमको दे रखा है उसने एट, हमको दे रखा है उसने इलेवन और हमको दे रखा है उसने फोर्टीन। ये उसने हमें दिया हुआ है। ठीक है, तो मैंने इसको इन बिटवीन टर्म्स में लिख लिया। अब मुझे क्या देखना है कि इन सभी के बीच में डिफरेंस कॉमन जो है वो सेम आना चाहिए। देखो टू के बाद में फाइव आया, मतलब प्लस थ्री का ही आया यहाँ पर, फाइव के बाद में एट आया, तो ये एट कैसे आया होगा, जब हमने फाइव में प्लस थ्री किया होगा। ऐसे ही एट से इलेवन ये भी प्लस थ्री आ रहा है, इलेवन से फोर्टीन ये भी प्लस थ्री आ रहा है, और फोर्टीन से सेवनटीन ये भी कितना, कितना आ रहा है, प्लस हमारा थ्री आ रहा है। कितना आ रहा है ये हमारा, प्लस थ्री आ रहा है। तो समझ में आ गया। तो सभी टर्म्स के बीच में डिफरेंस सेम आ रहा है, तो इसलिए हमारा क्या ऑप्शन हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन ही यहाँ पर हमारा आंसर होगा। ठीक है, क्योंकि यदि मैं सेकंड वाला रखता हूं, यदि मैं रखता हूं यहाँ पर, एक मिनट रुकिए बता देता हूं इनको हटा के, यदि मैं इनके बीच में हमारी सेकंड वाली जो है इसको रखता हूं फोर सेवन टेन और थर्टीन को रखता हूं, तो देखो डिफरेंस देखो, प्लस का टू प्लस का थ्री, अलग डिफरेंस हो गया, तो मतलब ये अपना ऑप्शन नहीं होगा। ऐसे ही थर्ड वाले में होगा और ऐसे ही फोर्थ ऑप्शन में तो नन ऑफ these है ही है। तो हमें पहला ऑप्शन ही यहाँ पर मिल गया जहां पर सभी के बीच में डिफरेंस क्या आ रहा है, सेम आ रहा है, तो इसलिए हमारा पहला ऑप्शन क्या होगा, सही आंसर होगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा, कुछ भी नहीं है, बस हल्का सा माइंड यूज करना है और अपना क्वेश्चन चंद सेकंडों में हो जाएगा। Now fourth question की तरफ अपन मूव करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है अपना, evaluate one plus two plus three plus four plus n minus one. एक सीरीज दी हुई है हमें one plus two plus three plus dot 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 plus n minus one, तो इन सबका सम हमें निकालना है। तो देखो सबसे पहले एक फॉर्मूला होता है sum of n natural numbers का फॉर्मूला, मतलब one plus two plus three plus dot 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 plus n, इसका फॉर्मूला होता है। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, n n plus one upon two, ये होता है इसका फॉर्मूला। लेकिन इसने हमें क्या पूछा है, एन माइनस वन दे रहा है, एन की जगह क्या दे रखा है, एन माइनस वन टर्म्स का। ये तो होता है एन टर्म्स का, लेकिन इसने पूछा है हमसे एन माइनस वन टर्म्स का। तो सिंपल है, क्या करेंगे हम, इस एन की जगह क्या पुट कर देंगे, एन माइनस वन। क्या पुट कर देंगे एन की जगह, एन माइनस वन। ठीक है, इस सीरीज का सम निकालने के लिए पुट करो, एन की जगह मैं पुट कर देता हूं एन माइनस वन, अंदर, अंदर मैं पुट कर देता हूं, सॉरी एन माइनस वन, और ये अंदर वाला एन की जगह एन माइनस वन और प्लस वन था ही, अपॉन में आ गया टू, वन से वन कैंसिल आउट हो गया, तो हमारे पास क्या बचा, n minus one n upon में टू। अब देखो ये आंसर कहाँ है, n minus one n upon में टू, ये रहा अपना थर्ड ऑप्शन। तो ये थर्ड ऑप्शन अपना क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
ठीक है, एन नेचुरल नंबर्स का फॉर्मूला अपन को पता था, n n plus one upon two, और हमें निकालना था सीरीज एन माइनस वन का, क्योंकि ये भी जो सीरीज चल रही है वो नेचुरल नंबर्स की ही चल रही है, one plus two plus three plus four, ठीक है, लेकिन ये एन तक ना जाकर एन माइनस वन तक चल रही है, इसलिए हमने उस फॉर्मूले में एन की जगह क्या पुट किया, एन माइनस वन। ठीक है, और हमारा आंसर निकल कर आ गया। ठीक है, नाउ अपन फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, पढ़ो एक बार, खुद से करने की कोशिश करो। पढ़ा फिफ्थ क्वेश्चन, देखो इधर देखो एक बार, कोई बात नहीं, नहीं हुआ तो इधर देख लेते हैं अभी। If the terms of an AP series be added या subtracted by a constant number, then the resultant series will be in what series. ठीक है, ये कहना चाह रहा है if the terms of an AP series, मतलब एक सीरीज है जिसकी टर्म्स में मैं कोई कांस्टेंट नंबर ऐड करता जाऊं या किसी कांस्टेंट नंबर को सब्ट्रैक्ट करता जाऊं तो मुझे एक रिजल्टेंट सीरीज मिलेगी। तो वो सीरीज किसमें होगी? तो अभी बताया मैंने, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, अभी बताया कि एपी में क्या होता है, यदि मैं कंटिन्यूअसली हर एक टर्म्स में कुछ कांस्टेंट नंबर ऐड करूंगा या किसी कांस्टेंट नंबर को सब्ट्रैक्ट करूंगा तो वो सीरीज कौन सी कहलाएगी, एपी। क्या कहलाएगी वो सीरीज, एपी। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ए, ए ऑप्शन एपी, ये एपी है ना कि एडी। ठीक है, इसको ठीक कर लो, ये है यहाँ पर एपी। ठीक है, ये फिफ्थ क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। नाउ सिक्स्थ क्वेश्चन पे आते हैं। ए बॉय सेव्स वन पैसा टुडे, ये टुडे है मतलब आज, टू पैसा टुमारो, थ्री पैसा डे आफ्टर टुमारो। ठीक है, तो how much he can save in twelve days. कोशिश करो एक बार करने की, मैं क्वेश्चन समझा देता हूं एक बार, उसके बाद खुद से कोशिश करना कहना क्या चाह रहा है। एक लड़का है, वो आज एक पैसा बचा रहा है, कल दो पैसे बचाएगा, आने वाले दिन तीन पैसे बचाएगा, ऐसे वो करता जा रहा है। तो टोटल बारह दिनों में वो कितने पैसे बचा लेगा ये हमें निकालना है। करो एक बार खुद से।
हुआ? <clears throat> चलो कोई नहीं, मैं करता हूं। <clears throat> देखो आज उसने एक पैसा बचाया, कितना पैसा बचाया उसने आज? एक पैसा। कल बचाएगा दो पैसा, आने वाले कल बचाएगा तीन पैसा। तो पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, चौथा दिन बचाएगा वो चार पैसा। ऐसे करते करते बारह दिन तक वो कितने बचा लेगा? बारह पैसे तक। और इन सबका हमें क्या निकालना है? सम निकालना है। यही तो निकालना था हमें, इन सबका क्या निकालना था हमें? सम। ठीक है, तो बस ऐड कर दो इन सभी को। अब या तो इनको वन टू थ्री कैलकुलेट इस तरह से ऐड कर दो तो नॉर्मल अपन करते आ रहे हैं शुरू से, या फिर इसमें एक दे रखा है अपन को क्या नजर आ रहा है, one two three four five, natural number की सीरीज नजर आ रही है, कहां तक? ट्वेल्व तक। तो नेचुरल नंबर वाला फॉर्मूला अपन अप्लाई कर सकते हैं इस पे, बिल्कुल कर सकते हैं। देखो करते हैं, n n plus one upon two, n क्या है यहाँ पर? ट्वेल्व। क्या है एन यहाँ पर? ट्वेल्व है, तो एन को मैं ट्वेल्व पुट कर देता हूं। तो देखो ट्वेल्व, ये ट्वेल्व प्लस वन कितना हो गया? थर्टीन अपॉन टू, टू से कैंसिल आउट हो जाएगा ये, सिक्स टाइम थर्टीन सिक्स जा सेवेंटी एट। क्या ऑप्शन आ गया अपना? थर्ड ऑप्शन आ गया सेवेंटी एट। ठीक है, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज ये बहुत दिक्कत कर रहे हैं। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेवंथ क्वेश्चन है। सेवंथ क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है हमसे? The first term of an AP is thirty and the third term is twenty six. Find करनी है हमें एट्थ टर्म। कौन सी टर्म फाइंड आउट करनी है हमें? एट्थ टर्म। तो देखो कैसे करेंगे, मैं क्वेश्चन करवा देता हूं, नीचे वाला क्वेश्चन एट्थ आपको ट्राई करना पड़ेगा। ठीक है, तो देखो फर्स्ट टर्म दे रखी है हमें थर्टी, मतलब एपी की सीरीज मैंने बताई क्या होती है, A, A plus D, A plus two D. ठीक है, तो देखो इधर देखो एक चीज पैटर्न बन रहा, बन रहा है। पहली टर्म ए है, दूसरी टर्म ए प्लस डी है और तीसरी टर्म ए प्लस टू डी है। यदि मैं फोर्थ टर्म लिखूंगा तो क्या लिखूंगा? ए प्लस फोर डी, यही लिखूंगा। मतलब फोर्थ टर्म के लिए यहां पर सॉरी फोर्थ टर्म आएगी ए प्लस थ्री डी। कितनी आएगी fourth term? A plus three D. तो फोर्थ टर्म के लिए यहाँ पर एक कम नंबर डी के आगे लिख रहा हूं। तो यदि मैं बोलूं कि मुझे एट्थ टर्म निकालनी है तो मुझे कौन सी टर्म निकालनी है? ए प्लस सेवन डी की वैल्यू निकालनी है एट्थ टर्म के लिए। ठीक है, समझ में आ गया इतना? ठीक है, अब देखो आगे, तो मुझे क्या निकालना है? ए प्लस सेवन डी निकालना है यहाँ पर। ठीक है, इसकी वैल्यू निकालनी है क्योंकि यही अपनी कौन सी टर्म है? एट्थ टर्म है। कौन सी टर्म है ये अपनी? एट्थ टर्म। ठीक है, अब उसने क्या दे रखा है? First term, first term A होती है, वो दे रखा है इसने थर्टी। ठीक है, और थर्ड टर्म दे रखी है इसने ट्वेंटी सिक्स। मतलब क्या दे रखा है इसने? थर्ड टर्म का क्या मतलब है यहाँ पर? थर्ड टर्म का मतलब है हमारा A plus two D. Third term यही होगी, ए प्लस टू डी, वो कितना दे रखा है इसने? ट्वेंटी सिक्स दे रखा है हमें। कितना दे रखा है वो इसने? ट्वेंटी सिक्स दिया हुआ है। अब ए की वैल्यू पुट करके मैं डी की वैल्यू निकाल सकता हूं। यहां से ए की वैल्यू मैं रख देता हूं इधर, रखो थर्टी प्लस टू डी बराबर कितना हो गया? ट्वेंटी सिक्स। तो डी की वैल्यू कितनी आ गई? Minus four upon two minus का टू। आ गई नहीं आ गई डी की value? Twenty six minus thirty minus four upon two minus two. अब मेरे पास ए की वैल्यू है, डी की वैल्यू है और मुझे निकालनी है एट्थ टर्म। इसमें पुट कर दूं मैं एट्थ टर्म में। ठीक है, तो देखो क्या होगा, ए की वैल्यू मैं पुट करता हूं यहां पर थर्टी प्लस सेवन, डी की वैल्यू कितनी आ गई? ये रही, ये भी इसमें पुट करता हूं माइनस टू, कितना हो जाएगा? थर्टी, ये कितना हो जाएगा? माइनस का फोर्टीन, तो कितना निकल के आ गया अपना? सिक्सटीन। कितने निकल के आई एट्थ टर्म अपनी? सिक्सटीन। तो क्या आंसर हो गया अपना? सेकंड ऑप्शन हो गया सिक्सटीन अपना आंसर हो गया। ठीक है, फर्स्ट टर्म दे रखी थी A, third term A plus two D होती है जो कितनी दे रखी है? ट्वेंटी सिक्स। यहां से हमें डी की वैल्यू मिल जाएगी, हमें निकालनी है एट्थ टर्म। एट्थ टर्म का मतलब ए प्लस सेवन डी। ठीक है, ए की और डी की वैल्यू पुट कर दी तो ये हमारा निकल गया आराम से एट्थ टर्म। अब अगला क्वेश्चन आप करो, सेम ऐसा ही है, फिर मैं बताता हूं कैसे होगा। खुद से ट्राई करने की कोशिश करो एक बार। हुआ? हम्म, हुआ? क्यों, इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है? इजी है बिल्कुल, ऊपर वाला क्वेश्चन कराया अभी मैंने, सेम वैसा ही है।
नहीं हुआ? चलो देखते हैं। देखो कुछ भी नहीं है, देखो सिंपल है। हमें क्या दे रखा है उसने, ए दे रखा है। ए कितना दे रखा है उसने हमें, सिक्स। ए कितना दे रखा है उसने, सिक्स दे रखा है। डी दे रखा है उसने हमें टू, और हमें टी सेवन, टी सेवन का क्या मतलब होता है, सेवंथ टर्म निकालनी है। कौन सी टर्म निकालनी है, सेवंथ टर्म। सेवंथ टर्म क्या होगी, ए प्लस सिक्सटी होगी। अब सिंपल ए की वैल्यू और डी की वैल्यू उसमें पुट कर दो। देखो करता हूं मैं पुट इसमें, इतना तो इजी था। देखो ए कितना है, सिक्स प्लस सिक्स, और डी की वैल्यू कितनी है, टू, तो ये कितना हो गया, सिक्स प्लस ट्वेल्व, कितना हो गया अपना, एटीन। कितना हो गया अपना, एटीन। तो अपनी क्या आ गई सेवंथ टर्म, एटीन। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन अपना राइट आंसर होगा। <clears throat> समझ में आ गया? चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन करो, सेम ऐसा ही है ये भी। देखो नाइन्थ क्वेश्चन में क्या कह रहा है, of the series two comma five comma eight find the tenth term. एक सीरीज दे रखी है और उसका टेंथ टर्म हमें निकालना है। तो देखो इस सीरीज में सबसे पहले फर्स्ट टर्म बताओ मुझे, ए क्या हो जाएगा, टू। ये फर्स्ट टर्म है टू, वो हो गया ए। कॉमन डिफरेंस अभी बताया था मैंने स्टार्टिंग करने से पहले ही कि दो टर्म्स के बीच का जो डिफरेंस होता है वो कॉमन डिफरेंस होता है। तो टू और फाइव के बीच का डिफरेंस कितना है, थ्री। कैसे निकालेंगे, फाइव माइनस टू, तो कैसे हो गया, तो कॉमन डिफरेंस हो गया थ्री। डी की वैल्यू मिल गई। टेंथ टर्म निकालनी है, टेंथ टर्म क्या होती है, A plus nine D. Values put कर दो यहाँ पर, इसमें वैल्यूज मैंने यहाँ पर पुट करी, ए की वैल्यूज पुट करी और डी की जो वैल्यूज है थ्री ये पुट कर दी इधर। तो ए की वैल्यू है two plus nine into three, कितना हो गया, टू प्लस ट्वेंटी सेवन, कितना हो गया, ट्वेंटी नाइन। कितना आंसर आ गया नाइन्थ में, ट्वेंटी नाइन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखो, टेंथ क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है कि if the term minus one plus two x comma five comma five plus x, ये हमें टर्म दे रखी है। पहली टर्म है minus one plus two x, second term दे रखी है फाइव और थर्ड टर्म दे रखी है फाइव प्लस एक्स। ये सब क्या करती है, एक एपी सीरीज बनाती है, फॉर्म एन एपी, एक एपी सीरीज में है। देन हमें एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो जब भी हमें पता है कि एपी सीरीज में क्या होता है, दो टर्म्स का कॉमन डिफरेंस सेम होता है। तो अब मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि सेकेंड टर्म फाइव में से माइनस करूंगा minus one plus two x, ठीक है। तो ये किसके बराबर होगा, इसके थर्ड में से मैं माइनस कर दूं सेकेंड टर्म को, सही है भाई। फर्स्ट टर्म ये रही, सेकंड ये रही, थर्ड ये रही, कॉमन डिफरेंस बराबर होता है तो सेकंड में से फर्स्ट टर्म को माइनस करूंगा, जो कॉमन डिफरेंस आएगा वही कॉमन डिफरेंस थर्ड में से सेकंड टर्म को माइनस करने पर भी आना चाहिए। चलो सोल्व करते हैं। फाइव को इधर ले जाता हूं मैं, फाइव फाइव जो कितना हो गया टेन, इधर करूंगा फाइव प्लस एक्स ऑलरेडी है, फाइव प्लस एक्स, इसको इधर लेके जाऊंगा तो माइनस वन प्लस का टू एक्स, ठीक है। अब सोल्व करो, टेन, फाइव में से वन गए तो फोर, इधर हो गया थ्री एक्स, तो थ्री एक्स बराबर कितना आ गया सिक्स, एक्स बराबर कितना आ गया टू, कितनी होगी एक्स की वैल्यू टू। कितना आंसर हो गया अपना, एक्स की वैल्यू हो गई टू। अगला क्वेश्चन, इलेवेंथ क्वेश्चन पढ़ो एक बार, क्या कहना चाह रहा है देखिए। इलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, whatever be the value of x, कि एक्स की क्या वैल्यू होगी if the terms, terms दे रखी है उसने x comma x plus three and x plus six will be in what series. ठीक है, एक्स की कौन सी वैल्यूज के लिए कि मतलब एक्स की जो भी वैल्यू मैं रखूं उससे एक सीरीज फॉर्म होगी और वो सीरीज किस में होगी, एपी में, जीपी में या फिर किसी में भी नहीं, कोई भी सीरीज वो नहीं बनाएगी, ये हमें बताना है। तो देखो क्या दे रखा है इसने, हमें सीरीज दे रखी है, इसने हमें तीन टर्म्स दे दी, x दे दी, x प्लस थ्री दे दी और x प्लस हमें सिक्स दे दी। मैं x की वैल्यू वन रख देता हूँ, सबसे पहले वन रखता हूँ तो क्या सीरीज बनेगी, one three plus one four और सिक्स प्लस वन सेवन। तो अब देखो क्या बनी ये वन फोर सेवन। अब ये एपी में है कि जीपी में कैसे पता करेंगे, सबसे पहले देखो इसमें इंक्रीमेंट हो रहा है, डिक्रीमेंट हो रहा है, या फिर कोई मल्टीप्लाई करने पर सेकंड टर्म आ रही है या डिवाइड करने पर आ रही है क्या। देखो इसमें मैं प्लस थ्री करूंगा तो ये, प्लस थ्री करूंगा तो ये, तो एपी बन रही है, तो क्या आंसर हो गया हमारा एपी। ग्यारहवें में क्या आंसर आएगा, इलेवंथ में फर्स्ट, क्या आंसर आएगा ग्यारहवें में, फर्स्ट ऑप्शन अपना आंसर आएगा। अच्छा डाउट हो तो ए की एक्स की वैल्यू टू भी रख सकते हैं अपन, टू रख के क्या आएगा देखो, एक्स की वैल्यू में यदि यहाँ पर क्या रखता हूँ, यदि मैं एक्स की वैल्यू यहाँ पर रख देता हूँ टू, तो टू फाइव और सेवन। अब भी देखो कितना आ रहा है थ्री, और सॉरी ये एट आएगा, और अब भी कितना आ रहा है थ्री, सेम आ रहा है कॉमन डिफरेंस, तो तब भी एपी आ रही है अपनी, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू मैं कुछ भी पुट कर लूँ, प्लस में माइनस में कैसे भी, तो हमेशा क्या सीरीज बनेगी, एपी सीरीज ही ये हमें बना कर देगा।
ट्वेल्थ की बात करूं, find the eighth term of the series four comma minus eight comma sixteen comma minus thirty two. इस सीरीज की एट्थ टर्म हमें फाइंड आउट करनी है, इस सीरीज की हमें एट्थ टर्म फाइंड आउट करनी है। अब देखिए, पहले तो ये बताइए सीरीज कैसे दे रखी है। सीरीज दे रखी है four minus eight sixteen minus thirty two, AP में है कि जीपी में? सबसे पहले चेक करता हूँ। देखो माइनस एट में से यदि मैं माइनस फोर करता हूँ तो कितना आ गया, माइनस का ट्वेल्व। यही यदि मैं इन दोनों का डिफरेंस देख लिया, अब मैं देखता हूँ इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस देखूंगा, इन दोनों का डिफरेंस में से क्लिक करूंगा, सिक्सटीन में से माइनस करूंगा माइनस एट को, तो ये हो जाएगा प्लस का एट और ट्वेंटी फोर, तो डिफरेंस अलग अलग आ गया। तो मतलब ये एपी नहीं है, क्या नहीं है ये एपी नहीं है, ठीक है। ये तो अपन ने डिसाइड कर लिया कि ये सीरीज एपी में नहीं है। अब अपन क्या देखेंगे कि जीपी में है क्या। तो देखो जीपी के लिए मैंने क्या बताया था, जीपी के लिए मैंने यही बताया था कि सेकंड टर्म्स को डिवाइड करेंगे फर्स्ट से, तो करो माइनस का एट को डिवाइड करूंगा फोर से, माइनस टू आ गया। अब इस वाली टर्म्स को डिवाइड करूंगा इससे, तो सिक्सटीन को डिवाइड करूंगा माइनस एट से, माइनस टू आ गया। अरे वाह, कॉमन डिफरेंस सेम आ गया दोनों का, इसका भी और इसका भी। तो मतलब ये सीरीज किस में है, जीपी में है, ठीक है। इतना अपन ने पता कर लिया कि ये सीरीज अपन को किस में दे रखी है, उसने जीपी में दी हुई है, ठीक है। किस में दे रखी है उसने अपन ने, जीपी में ये सीरीज उसने दी हुई है। अब अपन को एट्थ टर्म निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता देता हूं जीपी में जो सीरीज चलती है वो किस तरह से चलती है। एक मिनट, जीपी में जो सीरीज चलती है वो चलती है A A R A R square dot dot dot, इस तरीके से चलती है। मतलब यदि मैं बात करूं जनरल टर्म्स की बात करूं तो कैसे निकालूंगा मैं कि ये देखिए इधर फर्स्ट टर्म ए है, सेकंड टर्म ए आर है और third term A R square. मतलब देखो इधर ऊपर देखो, पावर में देखो, ये पावर ए क्या है यहाँ पर। यदि मुझे थर्ड टर्म निकालनी है तो मैं ए आर स्क्वायर लिख रहा हूं। ऐसे यदि मुझे फोर्थ टर्म निकालनी होगी तो मैं क्या लिखूंगा, ए आर क्यूब। जैसे उसमें एपी में माइनस, जैसे फोर्थ टर्म के लिए थ्री डी लिखता था ए प्लस थ्री डी, ऐसे ही यहां पर जीपी में फोर्थ टर्म के लिए ए आर क्यूब लिखूंगा। अब लेकिन उसने मुझसे क्या पूछा है, एट्थ टर्म पूछी है, तो एट्थ टर्म के लिए मैं क्या लिखूंगा, ए आर सेवन, ये मुझे निकालना है। तो उसके लिए मुझे ए चाहिए और आर चाहिए। तो ए कैसे मिलेगा, फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म कितनी है फोर, तो ए क्या आ गया फोर। आर कैसे मिलेगा, सेकंड में से फर्स्ट को डिवाइड कर दूंगा, सेकंड को किससे डिवाइड करूंगा, फर्स्ट से। तो देखो माइनस आठ को डिवाइड करूंगा फोर से, तो क्या मिलेगा माइनस टू। ये अपना क्या आ गया, आर आ गया। तो अपने पास ए मिल गया, अपन को आर मिल गया। तो इस ए की वैल्यू are की वैल्यू पुट कर दो इधर। ए की वैल्यू है फोर, आर की वैल्यू है माइनस टू की पावर सेवन। अब इसको सोल्व करूंगा तो अपना आंसर आएगा माइनस का फाइव वन टू। कितना आंसर आएगा, माइनस का फाइव वन टू।
ठीक है, आज अपन इतना ही क्वेश्चंस करते हैं। इसमें 36 एमसीक्यूज हैं जिसको अपन 3 पार्ट्स में करेंगे, बाकी के जो हैं क्वेश्चन अपन कल करेंगे। ठीक है, और मेरा कहना यह है एक बार आगे के क्वेश्चंस खुद से करने की कोशिश करो, नहीं होते हैं तो फिर अपन कल करते ही हैं। ठीक है, thank you.